आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमसे पूछा है कि association between sucker fish, remora and shark is, यानी जो Remora फिश होती है वो, जिसको हम suckerfish भी कहते हैं, और उस shark के बीच में कौन सी एसोसिएशन है वो पाई जाती है। तो फर्स्ट ऑप्शन है हमारा सिम्बायोसिस, जो कि इनकरेक्ट है क्योंकि इनके बीच में सिम्बायोसिस नहीं होता। इनके बीच में एक्चुअली में होता है कोमेंसलिज्म। क्या होता है? कोमेंसलिज्म। अभी हम देखेंगे कैसे, क्योंकि क्या होता है, जो Remora फिश होती है वो क्या करती है, वो अपने आप को अटैच कर लेती है shark की बॉडी से, जिसकी वजह से क्या होता है, जहाँ पर भी shark जाती है, ये ये Remora फिश भी जाती है साथ साथ में, जिसकी वजह से इसको क्या मिली, ट्रांसपोर्टेशन मिली, ठीक है। और तो और जब भी कोई shark जो है वो फूड फूड कंज्यूम करती है, ठीक है, तो पीछे जो लेफ्ट ओवर फूड मिलता है तो उसको कौन कंज्यूम करता है फर्दर, ये Remora फिश, ठीक है। यानी Remora फिश को ट्रांसपोर्टेशन के साथ साथ क्या मिला, फूड भी मिला, यहाँ हम लिख सकते हैं लेफ्ट ओवर फूड भी मिला, ठीक है। तो हम देख सकते हैं कि ये एक ऐसा रिलेशनशिप है जिसमें जो Remora फिश है उसको बेनिफिट हो रहा है, लेकिन shark को कोई बेनिफिट नहीं हो रहा। यानी जो shark है वो ना पॉजिटिवली इम्पैक्ट हो रही है ना, ना ही नेगेटिवली। तो ये रिलेशनशिप कैसा हो गया, ये हो गया कोमेंसलिज्म, जिसमें जो पॉजिटिव इफेक्ट है वो पड़ रहा है Remora फिश पे, क्योंकि उसको shark से क्या मिल रहा है, ट्रांसपोर्टेशन और फूड मिल रहा है, लेकिन जो shark है उसको कोई बेनिफिट नहीं हो रहा। तो ऐसे रिलेशनशिप को हम क्या बोलते हैं, कोमेंसलिज्म। तो हमारा क्या आंसर होता है इधर, option B, that is commensalism, that is association between sucker fish remora and shark is commensalism. तो जो ऑप्शन बी है हमारा वो करेक्ट होता है।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।